Hello students, इस वीडियो में बात करूंगा उत्तर प्रदेश की 85 परसेंट स्टेट कोटा की सीट्स की काउंसलिंग के रिगार्डिंग जो रजिस्ट्रेशन है वो आपके रजिस्ट्रेशन अगर आप वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो कुछ देर में स्टार्ट हो जाएंगे। ये यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन दिख रहा होगा, अगर आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो भी आपको रजिस्ट्रेशन में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके रजिस्ट्रेशन यहाँ पे काउंसलिंग के लिए स्टार्ट हो चुके हैं। तो ईजिली आप यहाँ पे डिटेल्स फिल करके सेलेक्ट कोर्स में आपको NEET UG 2020 counselling roll number, अपना नीट का एप्लीकेशन नंबर, ये कैप्चा कोड फिल करके ये आपको लॉगिन करके यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जिसके बाद आपको पूरा शेड्यूल मैं बता देता हूँ। आपको रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के बाद रजिस्ट्रेशन फीस आपको पे करनी है, फिर चॉइस लॉकिंग करनी है, फिर अगर आप अपना forgot password for choice locking, अगर अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो चॉइस लॉकिंग के लिए अपना पासवर्ड भी आप फॉरगॉट यहाँ से कर सकते हैं। अगर काउंसलिंग शेड्यूल की बात करूँ तो फिफ्थ नवंबर से लेके आप एट्थ ऑफ द नवंबर तक यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है कि फोर पी एम से आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे फिफ्थ नवंबर को, लेकिन यहाँ पे कुछ लोग रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं तो आप करके यहाँ पे देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है, देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि आपको document verification of academic certificate, caste certificate और अदर डॉक्यूमेंट जैसे कि and the submission of security money, ये सब आपको सिक्स नवंबर से लेकर नाइन्थ ऑफ द नवंबर पे करना है। ऑनलाइन जो आपकी चॉइस फिलिंग होगी वो चॉइस फिलिंग आपकी सिक्स नवंबर से लेकर आपकी टेंथ नवंबर तक होगी। ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के रिगार्डिंग है। वहाँ बात करें जो आपका रिजल्ट होगा सीट अलॉटमेंट का, वो आपका ट्वेल्थ ऑफ द नवंबर को यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन वहीं पे बात करें अलॉटमेंट लेटर की, तो आपके ट्वेल्थ नवंबर से लेकर एटीन नवंबर तक आप अपने अलॉटमेंट लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं। डेट ऑफ एडमिशन की बात करें तो यहाँ पे आपको डेट ऑफ एडमिशन दिए गए हैं। सिक्योरिटी मनी की बात करें तो सिक्योरिटी मनी आपकी टू थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर रखी गई है। वहीं पे अगर बात करें तो ये रजिस्ट्रेशन फीस आपकी टू थाउजेंड रुपीज़ है। वहीं पर सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको मालूम होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सब कुछ डिटेल्स आप अच्छे से फिल करें। अब यहाँ पे बात करें कि those candidates जिन्होंने चॉइस फिलिंग में की है और उसके साथ साथ अपनी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है वो नोडल सेंटर पे यहाँ पे वेरीफाइड करवाई हैं, केवल वही स्टूडेंट्स यहाँ पे काउंसलिंग की फर्दर के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं। तो नोडल सेंटर आपको मालूम होंगे, आपको पूरा अपने नोडल सेंटर पढ़ रखे होंगे। जैसे आपका अलॉटमेंट लिस्ट मैंने पिछली बार बताई थी कैसा आपका पूरा इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आया, तो उसमें नोडल सेंटर्स यहाँ पे दिए गए हैं। तो आपके रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं। वहीं पे बात करें एमसीसी के अलॉटमेंट रिजल्ट की, तो एमसीसी का अलॉटमेंट रिजल्ट अभी तक पब्लिश आपका नहीं किया गया। जैसे ही एमसीसी का अलॉटमेंट रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा उसकी अपडेट भी हम आपको अपने वीडियो से दे देंगे, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा।